तरिंदा हजार खून करके, अपने बाप को मारके, अपने बड़े भाई को मारके, सब को मारके सोचता है, पैसा खिलाएंगे, पूलिस जो आप देख रहे हैं, वो अब धपू पपू गोरक की सेफ्टी के लिए फोर्स उतार ये देखिए, ऐसे पूलिस प्रशासन पर है, पपू धपू का गिरफदारी चाहिए, उसका फासी चाहिए, अगर छूट गया वो लोगी इस बार, तो आपको, आपको सब को घर में घुश के मार देगा, आप लोग कुछ नहीं कर पाएंगे, दर्शन ये है कि हमारे जो यहां के कुड़ी मोर के जो मुखिया है, सां करणा, इसमें बहुत बरा रोल गल्ती का है, क्योंकि उनलोक पूलीस और प्रोटेक्शन जो सरकार का सिस्टम है, इतना गंदा है कि कोई कई नहीं सकता, बहुत गंदा बिहार का सिस्टम है, कि चोर बदमास को प्रोटेक्शन मिलता है, और जो अच्छा इंसान है, हम लोग आप लोग देखेंगे और माला चड़ा हुआ देखेंगे, क्योंकि कल को आएगा यही कांट फिर करेंगा, हम लोगो मार देगा, आप लोग देखनी नहीं आईएगा, ओके यह कांट इनलों का एक का नहीं है, दस आदमी को वो मारा है, और मैं यह खुलिया मुल्मे मड़ने स नहीं डरते हुओ और यह पापू दपू जो सूटर को पैसा दे मरबाया है, सूटर पकरा गया, सूटर के मां बहुन को जेल में बंद कर दीये हो, तो इतने बारे चोड बंदमास को प्रोटेक्शन कूँ दे रहो हुँ, भाई, इसके मां बहुन को ले की जाओ, जब मां ब पुलिस के स्टेशन बे आएगा क्यों इतना बड़ा सरकार यहां की निकम्मी है बिहार सरकार नीतिस कुमार का सरकार निकम्मी है अजब से लालू यादब जी का बेटा तेजस्वी यादब डीप्टी सीएम बने है यहां का स्टेश्टर और ज्यादा बत से बत्तर हो गया है